खान को धमकी भरे संदेश भेजने के मामले की जांच हो रही है। मुंबई पुलिस ने जमशेदपुर से एक सब्जी बेचने वाले को गिरफ्तार किया है।
दरअसल पिछले सप्ताह मुंबई ट्रैफिक पुलिस के व्हाट्सएप हेल्पलाइन पर अभिनेता salman khan से पांच करोड़ रुपए की रंगदारी की मांग वाला एक धमकी भरा संदेश मिला था, जिसके बाद पुलिस ने मामला दर्ज कर जांच शुरू की। मुंबई पुलिस ने मैसेज भेजने वाले शख्स को झारखंड के जमशेदपुर से गिरफ्तार किया है। आरोपी की पहचान जमशेदपुर के सब्जी विक्रेता शेख हुसैन शेख मोहसिन के रूप में हुई है। फिलहाल पुलिस की एक टीम आरोपी शख्स से पूछताछ कर रही है। उसे आगे की कार्रवाई के लिए मुंबई लाया जाएगा। एक दिन पहले पुलिस ने अपनी थ्योरी में बताया था कि पुलिस ने आरोपी को पकड़ने के लिए जाल बिछाया हुआ है, लेकिन मुंबई ट्रैफिक पुलिस को उसी मोबाइल फोन नंबर से माफीनामा भी मिला। अभिनेता salman khan को इससे पहले लॉरेंस बिश्नोई गिरोह से जान से मारने की धमकी मिली थी। गिरोह के संदिग्ध सदस्यों ने इस साल अप्रैल में अभिनेता के बांद्रा स्थित घर के बाहर गोलीबारी की थी।
बाबा सिद्दीकी हत्याकांड में मुंबई पुलिस ने अब तक चौदह लोगों को गिरफ्तार कर लिया है और मुख्य आरोपी की तलाशी भी की जा रही है। देखिए बाबा सिद्दीकी हत्याकांड से जुड़ी हुई ये रिपोर्ट।
एनसीपी नेता बाबा सिद्दीकी की हत्या के मामले में मुंबई पुलिस ने बुधवार को एक और आरोपी को गिरफ्तार किया है। आरोपी की पहचान अमित हिसाम सिंह कुमार के रूप में की गई है, जिसे हरियाणा से गिरफ्तार किया गया। बाबा सिद्दीकी मर्डर केस में अन्य आरोपियों की पूछताछ के दौरान उसकी अपराध में भूमिका सामने आई, जिसके बाद ये पुलिस के रडार पर आ गया और कल इसकी गिरफ्तारी हुई और पुलिस ने विभिन्न धाराओं में इसके खिलाफ मामला दर्ज कर लिया। इसके साथ ही पुणे से पुलिस ने तीन अन्य लोगों को गिरफ्तार किया है, जिनकी पहचान रूपेश राजेंद्र मोहोल, करण साल्वे और शिवम अरविंद कोहाड़ है। पुलिस के मुताबिक ये तीनों बाबा सिद्दीकी हत्याकांड में शामिल थे। अब तक इस मामले में चौदह लोगों की गिरफ्तारी हो चुकी है, लेकिन मुख्य शूटर और दो साजिशकर्ता अभी भी फरार हैं और मुंबई क्राइम ब्रांच की टीम इस मामले से जुड़े अन्य लोगों की तलाश कर रही है, जिससे जांच में तेजी आ सके और मामले का खुलासा हो सके। बाबा सिद्दीकी की हत्या बारह अक्टूबर को मुंबई के बांद्रा इलाके में उनके विधायक बेटे जिशान सिद्दीकी के कार्यालय के बाहर की गई थी।